ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं रत्ना साहू। और अब पेश है आज के मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री ने देश के विभिन्न जिलों के जिलाधिकारियों के साथ वर्चुअल बातचीत में कहा कि आकांक्षी जिले देश की प्रगति में आने वाली बाधाओं को दूर कर रहे हैं। प्रदेश में समर्थन मूल्य पर किसानों से अब सात फरवरी तक की जाएगी धान खरीदी। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि कोरोना संक्रमित व्यक्तियों को उनके स्वस्थ होने के तीन माह बाद कोरोना से बचाव का टीका लगवाना चाहिए। और अगले दो दिनों के दौरान प्रदेश के कई हिस्सों में हल्की बारिश होने की संभावना। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि आकांक्षी जिले देश की प्रगति के रास्ते में आने वाली बाधाओं को दूर करते हुए इतिहास रच रहे हैं। देश के विभिन्न जिलों के जिलाधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से संवाद करते हुए श्री मोदी ने कहा कि आकांक्षी जिले अपने प्रयासों से देश के विकास को गति दे रहे हैं।
छत्तीस।
इन जिलों में हुई प्रगति प्रशासन और जनता के बीच जुड़ाव से संभव हो पाई है। इसके लिए प्रौद्योगिकी और नवाचार बेहद अहम है। वर्चुअल बैठक में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल सहित राज्य शासन के वरिष्ठ अधिकारी भी शामिल हुए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस महीने की 24 तारीख को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार विजेताओं से वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से बातचीत करेंगे। समारोह के दौरान प्रधानमंत्री इस वर्ष के विजेताओं को ब्लॉकचेन प्रौद्योगिकी का उपयोग करते हुए डिजिटल प्रमाण पत्र देंगे। पिछले वर्ष के विजेताओं को भी प्रमाण पत्र दिए जाएंगे, जिन्हें कोविड स्थिति के कारण सर्टिफिकेट नहीं दिए जा सके थे। केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्रालय ने बताया कि प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार प्रमाण पत्र देने के लिए पहली बार ब्लॉकचेन प्रौद्योगिकी का उपयोग किया जा रहा है। प्रदेश में समर्थन मूल्य पर किसानों से अब सात फरवरी तक धान खरीदी की जाएगी। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने आज रायपुर में आयोजित समीक्षा बैठक में धान खरीदी की समय सीमा एक हफ्ते बढ़ाने की घोषणा की। पहले धान खरीदी की अंतिम तिथि इकतीस जनवरी निर्धारित थी। इस मौके पर मुख्यमंत्री ने कहा कि किसानों को धान बेचने के लिए चिंता करने की जरूरत नहीं है। किसानों के हित में यह निर्णय लिया गया है। उल्लेखनीय है कि प्रदेश में अब तक उन्नीस लाख तैंतालीस हजार से अधिक किसानों से इक्यासी लाख पैंतालीस हजार मीटरिक टन धान की खरीदी की जा चुकी है। यह अनुमानित लक्ष्य का लगभग साढ़े सतहत्तर प्रतिशत है। दूसरी ओर भारतीय जनता पार्टी किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष श्याम बिहारी जायसवाल ने धान खरीदी की अवधि एक सप्ताह बढ़ाए जाने को अपर्याप्त बताया है। उन्होंने कहा कि पिछले दिनों भाजपा के प्रतिनिधिमंडल ने राज्यपाल को ज्ञापन सौंपकर प्रदेश में धान खरीदी की अवधि एक माह बढ़ाने की मांग रखी थी। श्री जायसवाल ने किसानों के हित में धान खरीदी की अवधि पंद्रह दिन बढ़ाने की मांग की है।
मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने आज अपने निवास कार्यालय में आयोजित कार्यक्रम में गोधन न्याय योजना के अंतर्गत पशुपालकों, महिला समूहों और गौठान समितियों को चार करोड़ इक्कीस लाख रूपये की राशि ऑनलाइन जारी की। इनमें एक से पंद्रह जनवरी तक गौठानों में खरीदे गए गोबर के एवज में दो करोड़ छिहत्तर लाख रूपये का भुगतान और गौठान समितियों को सत्यासी लाख तथा महिला समूहों को अंठावन लाख रूपये की लाभांश राशि शामिल है। कोरोना संक्रमितों के टीकाकरण के लिए केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने दिशा निर्देश जारी किए हैं। मंत्रालय ने कहा है कि कोरोना संक्रमित व्यक्तियों को उनके स्वस्थ होने के तीन माह बाद कोरोना से बचाव का टीका लगाया जाना है। यह दिशा निर्देश स्वास्थ्यकर्मियों, अग्रिम पंक्ति के कार्यकर्ताओं और साठ वर्ष से अधिक आयु वर्ग के लोगों को लगाए जा रहे एहतियाती डोज के साथ ही सभी आयु वर्ग के टीकाकरण के लिए प्रभावी होगा। इधर छत्तीसगढ़ में कोरोना से बचाव के लिए अब तक तीन करोड़ चालीस लाख तीस हजार से अधिक लोगों को कोविड रोधी टीके लगाए जा चुके हैं। इस बीच प्रदेश की पॉजिटिविटी दर दस दशमलव छह सात प्रतिशत पर पहुंच गई है। कल प्रदेशभर में सैंतालीस हजार से अधिक सैंपलों की जांच की गई, जिसमें पांच हजार उनतीस व्यक्ति कोरोना संक्रमित पाए गए। वर्तमान में तीस हजार सात सौ से अधिक मरीजों का इलाज प्रदेश के विभिन्न अस्पतालों या होम आइसोलेशन में चल रहा है। वहीं कोरोना संक्रमण के प्रति लोगों में जागरूकता लाने के उद्देश्य से आज धमतरी में रोको टोको अभियान के तहत विभिन्न संगठनों के सहयोग से स्वास्थ्य विभाग द्वारा रैली निकाली गई। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने विदेश से आने वाले यात्रियों के लिए संशोधित दिशा निर्देश जारी किए हैं, जो आज से लागू हो गए हैं। जोखिम वाले देशों से आए और भारत पहुंचने पर कोविड पॉजिटिव पाए गए यात्रियों का मानक नियमों के अनुसार उपचार किया जाएगा या पृथकवास में रखा जाएगा। उन्हें अनिवार्य रूप से पृथकवास केंद्र में रहना नहीं होगा। वहीं स्वास्थ्य मंत्रालय ने बच्चों और किशोरों में कोविड संक्रमण से निपटने के लिए भी संशोधित दिशा निर्देश जारी किए हैं। मंत्रालय ने संक्रमण की गंभीरता के बावजूद 18 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को एंटीवायरल या मोनोक्लोनल एंटीबॉडी नहीं देने की सिफारिश की है। इस बीच केंद्र सरकार ने कहा है कि कोविन पोर्टल पर एक मोबाइल नंबर के जरिए टीके के लिए अब छह लोगों का पंजीकरण किया जा सकता है। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं।
छत्तीसगढ़ की खबरों से है आपका वास्ता और खबरों की विश्वसनीयता से है हमारा वास्ता। आकाशवाणी समाचार रायपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ ही हमारे समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के अलावा अपने मोबाइल पर भी सुन सकते हैं। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पर भी उपलब्ध है। हमारा Facebook page Chhattisgarh news on AIR, Twitter handle C G A I R news और हमारा यूट्यूब चैनल है Chhattisgarh एआईआर न्यूज। तो अब रेडियो के साथ ही आपके मोबाइल के जरिए भी हम पहुंच रहे हैं आप तक। छत्तीसगढ़ की हर खबर के लिए सुनते रहिए आकाशवाणी समाचार।
और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। श्रोताओं, प्रादेशिक समाचार एकांश के समसामयिक विषयों पर आधारित कार्यक्रम बातों बातों में इस बार राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा के इतिहास, परिकल्पना और राष्ट्रीय ध्वज संहिता पर केंद्रित रहेगा। इस बारे में विस्तार से जानकारी हासिल करने के लिए आकाशवाणी समाचार ने बात की सामाजिक और राजनीतिक विश्लेषक तथा पूर्व राज्य निर्वाचन आयुक्त डॉक्टर सुशील त्रिवेदी से। इस भेंटवार्ता का प्रसारण आकाशवाणी केंद्र द्वारा कल सुबह नौ बजकर तीस मिनट पर किया जाएगा। इसे छत्तीसगढ़ स्थित आकाशवाणी के सभी केंद्र रिले करेंगे। श्रोताओं, आकाशवाणी समाचार द्वारा कल शाम जिले की चिट्ठी कार्यक्रम का प्रसारण किया जाएगा। जिले की चिट्ठी का यह कार्यक्रम आकाशवाणी के रायपुर केंद्र द्वारा प्रसारित होगा। इसे छत्तीसगढ़ स्थित आकाशवाणी के सभी केंद्र रिले करेंगे। इस बार के अंक में महासमुंद जिले की गतिविधियों के बारे में जानकारी दी जाएगी। श्रोताओं, आजादी के अमृत महोत्सव पर प्रादेशिक समाचार एकांश आकाशवाणी रायपुर द्वारा आयोजित की जा रही प्रश्नोत्तरी प्रतियोगिता में हमारे श्रोतागण काफी उत्साह के साथ भागीदारी कर रहे हैं। कल इस प्रश्नोत्तरी श्रृंखला के तहत हिंदी समाचार बुलेटिन में प्रश्न पूछा गया था कि राजनांदगांव जिले में हुए बदरा टोला जंगल सत्याग्रह का नेतृत्व किस आदिवासी नेता ने किया था। इसका सही जवाब है रामाधीन गौंड। प्रश्न के उत्तर में बड़ी संख्या में लोगों ने जवाब भेजे हैं, लेकिन हमें सबसे पहले सही जवाब भेजने वाले विजेता हैं बलरामपुर जिले के ग्राम शंकरगढ़ निवासी दीपक मिश्रा। श्री मिश्रा को विजेता बनने पर हम आकाशवाणी परिवार की ओर से हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं देते हैं। भारतीय जनता पार्टी महिला मोर्चा ने आरोप लगाया है कि प्रदेश में महिलाओं के साथ हो रहे अपराध को रोकने में राज्य सरकार पूरी तरह नाकाम रही है। महिला मोर्चा की प्रदेश अध्यक्ष शालिनी राजपूत ने कहा है कि महिलाओं की सुरक्षा को लेकर राज्य सरकार और पुलिस कोई ठोस कदम नहीं उठा रही है। उन्होंने कहा कि प्रदेश में महिलाओं के विरुद्ध लगातार आपराधिक घटनाएं हो रही हैं और राज्य सरकार इस पर अंकुश लगाने में विफल साबित हो रही है। बीजापुर जिले के चेरीकंटी गांव में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत सड़क निर्माण कार्य में लगे जेसीबी और पोकलेन सहित तीन वाहनों को माओवादियों ने आग के हवाले कर दिया। जिले के पुलिस अधीक्षक कमलोचन कश्यप ने इसकी पुष्टि करते हुए बताया कि निर्माण कार्य को रोकने के लिए माओवादियों ने कुछ देर के लिए मजदूरों और वाहन चालकों को बंधक भी बना लिया था। वहीं बीजापुर थाना क्षेत्र के अंतर्गत माओवादियों ने एक गोपनीय सैनिक की हत्या कर दी है, जिसका शव गंगालूर मार्ग से बरामद किया गया है।
और अब पेश है मौसम का हाल। अगले दो दिनों के दौरान प्रदेश के कई हिस्सों में हल्की बारिश होने की संभावना है। वहीं न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस तक बढ़ोतरी हो सकती है। मौसम विभाग के मुताबिक आज रात सरगुजा संभाग और उससे लगे बिलासपुर संभाग के जिलों में एक दो स्थानों पर हल्की वर्षा होने की संभावना है। मौसम विभाग ने यहां गरज चमक के साथ आकाशीय बिजली गिरने की भी चेतावनी दी है। सरगुजा और बिलासपुर संभाग के कुछ जिलों में कल कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा और एक दो स्थानों पर गरज चमक के साथ ओलावृष्टि हो सकती है। वहीं दुर्ग और रायपुर संभाग के उत्तरी हिस्सों में एक दो स्थानों पर हल्की वर्षा होने के भी आसार हैं। इसके अलावा सरगुजा और बस्तर संभाग तथा उससे लगे जिलों में परसों 24 जनवरी को हल्की बारिश होने की संभावना है। अब कुछ अन्य खबरें संक्षिप्त में। स्वतंत्रता संग्राम के महान नायक और आजाद हिंद फौज के संस्थापक नेताजी सुभाष चंद्र बोस की कल तेईस जनवरी को एक सौ पच्चीसवीं जयंती है। इस अवसर पर राज्यपाल अनुसुईया उइके और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने उन्हें नमन किया है। राज्यपाल और निजी विश्वविद्यालय की कुलाधिपति अनुसुईया उइके ने डॉक्टर सीवी रमन विश्वविद्यालय कोटा बिलासपुर में कुलाधिपति के पद पर संतोष चौबे को पुनः नियुक्त किया है। राजभवन में गणतंत्र दिवस के अवसर पर इस वर्ष एट होम फंक्शन का आयोजन नहीं होगा। कोरोना के बढ़ते संक्रमण के मद्देनजर यह कार्यक्रम स्थगित किया गया है। केंद्रीय युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय के अंतर्गत नेहरू युवा केंद्र रायपुर द्वारा जिला युवा मंडल पुरस्कार वर्ष 2020-21 के लिए आगामी 25 जनवरी तक आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। वन मंत्री मोहम्मद अकबर ने अपने स्वेच्छा अनुदान मद से लोक कलाकार नाचा गम्मत के तैंतालीस दलों को दस लाख पचहत्तर हजार रूपये की आर्थिक सहायता राशि प्रदान की है। दाऊ वासुदेव चंद्राकर कामधेनु विश्वविद्यालय दुर्ग के अंतर्गत पशु चिकित्सा और पशुपालन महाविद्यालय अंजोरा में एनसीसी दिवस पर विभिन्न कार्यक्रमों और प्रतियोगिताओं का आयोजन किया गया। दुर्ग जिले में पुरानी भिलाई पुलिस ने ग्राम सिरसा कला खार में जुआ खेल रहे दस लोगों को गिरफ्तार कर उनके पास से लगभग ग्यारह लाख रुपये नगद, पंद्रह मोटरसाइकिल और दस मोबाइल जब्त किए हैं। आगरा मथुरा के बीच एक मालगाड़ी के पटरी से उतर जाने के कारण 24 जनवरी को रायगढ़ से हजरत निजामुद्दीन जाने वाली ट्रेन संख्या एक दो चार शून्य नौ रद्द हो रहेगी। महासमुंद जिले के ग्राम गनियारीपाली में वाहनों की जांच के दौरान पुलिस ने एक व्यक्ति के पास से 40 किलो गांजा बरामद किया है। जब्त गांजे की अनुमानित कीमत करीब आठ लाख रुपये आंकी गई है। और बेमेतरा जिले की बेरला पुलिस ने पेट्रोलिंग के दौरान विस्फोटक सामग्री के साथ एक युवक को गिरफ्तार किया है।
अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री ने देश के विभिन्न जिलों के जिलाधिकारियों के साथ वर्चुअल बातचीत में कहा कि आकांक्षी जिले देश की प्रगति में आने वाली बाधाओं को दूर कर रहे हैं। प्रदेश में समर्थन मूल्य पर किसानों से अब सात फरवरी तक की जाएगी धान खरीदी। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि कोरोना संक्रमित व्यक्तियों को उनके स्वस्थ होने के तीन माह बाद कोरोना से बचाव का टीका लगवाना चाहिए और अगले दो दिनों के दौरान प्रदेश के कई हिस्सों में हल्की बारिश होने की संभावना। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।